भाभी जब तक रूम में है, मैं इनकी वॉशिंग मशीन में कपड़े धो लेती हूँ। चालू कैसे करते हैं, समझ में नहीं आ रहा है। अरे ये क्या, ये इसकी तो बटन टूट गई। अब भाभी चिल्लाएगी, क्या करूँ क्या करूँ, बोल दूँगी पहले से ही टूटी हुई थी। ये क्या दीक्षा, जब तुम्हें मशीन चलाना नहीं आता था तो तुम मुझसे पूछ लेती, कम से कम इसकी बटन तो ना टूटती, नुकसान तो ना होता। आगे से इस बात का ध्यान रखना। भाभी मैंने बटन नहीं तोड़ा है, इसकी बटन पहले से ही टूटी हुई थी। क्या मुझे मशीन चलाना नहीं आता है? आप क्या समझती हैं कि हमारे घर में मशीन नहीं है तो क्या मैं चलाना नहीं जानती हूँ? दीक्षा झूठ मत बोलो, नई मशीन है, इसकी बटन टूटी हुई थी, मुझे चूतिया बना रही हो। मम्मी मम्मी देखो ना भाभी क्या बोल रही है, मैंने मशीन क्या चला लिया इनकी, ये चार बातें सुनाई मुझे। क्या हुआ दीक्षा बेटा, तू क्यों हल्ला कर रही है, हुआ क्या है? तू तो कपड़े धोने जा रही थी ना? मम्मी मैं कपड़े ही तो धोने जा रही थी, भाभी अपने कमरे में थी, मैंने इनसे बिना पूछे इनकी वॉशिंग मशीन यूज़ क्या कर ली, इन्होंने मुझे चार बातें सुना डाली। मम्मी मैं बर्दाश्त नहीं करूंगी ये सारी चीज़ें। नहीं मम्मी ऐसी बात नहीं है, मैंने सिर्फ इसे इतना ही कहा कि जब चलाना नहीं आता था तो मुझसे पूछ लिया होता, और कुछ नहीं कहा है मैंने। नहीं मम्मी मैंने चलाया ज़रूर है, लेकिन उसकी बटन पहले से ही टूटी हुई थी, मैंने नहीं तोड़ा है। इन्हें विश्वास नहीं है तो मैं क्या करूं? बहू तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे बेटी पर चिल्लाने की? चार दिन तुम्हें ससुराल में आए क्या हुए, तुम ये हरकत चालू कर दी? यही शिक्षा दिया है तुम्हारे माँ बाप ने? और दीक्षा तुम भी आज के बाद इसके माँ बाप का दिया हुआ कोई भी सामान छूना नहीं, रख दो इसके कमरे में सारे सामान। हम गरीब जरूर हैं पर भिखारी नहीं है। मम्मी जी आप मेरी बात तो सुनो, ऐसी बात नहीं है, मैंने इसे कुछ नहीं कहा है, मैंने तो दीक्षा को समझाने की कोशिश करी है। अगर इसकी जगह मेरी छोटी बहन भी होती तो मैं ऐसे ही बात करती। चुप कर तू, मेरे से जवान मत लड़ाना, जा यहाँ से। क्या हुआ मीनाक्षी, तुम क्यों रो रही हो? क्या हुआ है? तुम्हें पता है ना कि मैं तुम्हारी आंखों में आंसू नहीं देख सकता। बताओ मुझे क्या हुआ है? ये क्या बताएगी, मैं तुझे बताती हूँ कि हुआ क्या है। हाँ मम्मी तुम ही बता दो ना, मकसद तो मेरा सिर्फ जानना है कि आखिर हुआ क्या है। दीक्षा ने इसकी वॉशिंग मशीन को हाथ क्या लगा दिया, इसे अच्छा नहीं लगा, इसने चार बातें उसे सुना दी। वो वॉशिंग मशीन इसके बाप ने जो दिया था, मैंने भी कह दिया है दीक्षा से कि आज के बाद इसकी कोई भी चीज़ हाथ मत लगाना, समझा तू? माँ आप ये क्या कह रही हो, ये ऐसा क्यों करेगी? मैं इसे काफ़ी समय से जानता हूँ, ये ऐसा व्यवहार कर ही नहीं सकती। आप मानो या ना मानो, दीक्षा ने ही कुछ किया होगा। आप पहले पता कर लिया करो कि आखिर गलती किसकी है, उसके बाद चिल्लाया करो। हल्ला करने से पहले विचार करो कि दोषी कौन है, उसके बाद बात करना। माँ दो दिन शादी को हुए हैं मेरे, और यहाँ तो कलह मच चुका है, रहना मुश्किल हो गया है इस घर में। हाँ रे, ये कल की आई छोरी तेरी अपनी हो गई और हम पराये हो गए। तुझे ये सच्ची लग रही है, हम माँ बेटी झूठे लग रहे हैं। तेरे बचपन में ही तेरे पापा तुम दोनों को छोड़ के चले गए थे, मैंने अकेले ही तुम दोनों को पाला है, कितनी मुसीबत से पाला है। मैंने अपनी सारी जवानी बर्बाद कर दी तुम लोगों के लिए।
आज तू बीवी का पक्ष ले रहा है? शर्म कर तू, दो दिन के रिश्ते के लिए तूने अपनी माँ बहन को गलत साबित कर दिया। हाय रे मेरी किस्मत, इन बच्चों के लिए मैंने अपनी जवानी बर्बाद कर दी। हमेशा अच्छा खिलाया अच्छा पहनाया, आज तुझे ये सच्ची और मैं झूठी लग रही हूँ। माँ, मेरी बात सुनो, मेरा वो मतलब नहीं था। तुम गलत समझ रही हो। हे भगवान, मैंने ये क्या कर दिया? अनजाने में ही मैंने अपनी माँ का दिल दुखा दिया। भगवान मुझे कभी माफ़ नहीं करेगा। मुझे माफ़ कर दो, मेरी छोटी सी नादानी के कारण ये सब हो गया। लेकिन मेरा विश्वास करो, मैंने मीनाक्षी से ज़्यादा कुछ नहीं कहा था। मैंने उसे समझाने की कोशिश कर रही थी, बस ज़्यादा कुछ नहीं। मीनू, तुम माफ़ी मत मांगो, मुझे पता है तुम गलत नहीं हो, ये मेरी बहन ही ऐसी है। मैं क्या जानता नहीं हूँ, तभी तो अपना ससुराल छोड़ के यहाँ पड़ी हुई है और माँ को भी उसकी गलती कभी दिखाई ही नहीं देती है। अंधी हो गई है बेटी के प्यार में। मुझे चार बातें सुनवाई थी ना, अब मैं बताती हूँ इसे, माँ से फिर से डांट पड़वाती हूँ। भाभी, क्या कर रही हो आप? खाना बना रही थी। बताओ, कुछ काम है क्या? भाभी, मैं सोच रही थी आप तो खाना बना रही हो, बर्तन पड़े हैं, मैं आपकी हेल्प कर देती हूँ, मैं बर्तन धुल लेती हूँ। अरे नहीं मीनाक्षी, रहने दो, मैं खाना बनाने के बाद बर्तन धुल लूँगी, तुम जाओ। नहीं नहीं भाभी, मैं कर लेती हूँ ना। चलो ठीक है, तुम्हारी मर्ज़ी। ये क्या मीनाक्षी, तू बर्तन धो रही है? और बहू, ये क्या हरकत है? तू किचन में काम नहीं कर सकती? मेरी बेटी से बर्तन धुला रही है, बर्तन वाली बाई है क्या? मम्मी देखो ना, मैंने बर्तन धोए तो मेरे नाखून छिल गए, मेरे हाथ में दर्द होने लगा। भाभी ने ही तो कहा कि तुम बर्तन धुल दो, वो खाना बना रही है तो। मीनाक्षी, तुम आज फिर झूठ बोल रही हो। मैंने तुम्हें ना किचन में बुलाया है ना बर्तन धुलने को कहा है। तुम स्वयं आई हो यहाँ और स्वयं बोली हो कि मैं बर्तन धुलूँगी, मैंने मना भी किया था। भाभी क्यों झूठ बोल रही हो? आप झूठ पर झूठ बोले जा रही हो। आप ही ने तो बुलाया है मुझे आवाज़ देके, और आपने कहा कि बर्तन धुल दो। मैंने मना भी किया था कि मैं बर्तन नहीं धुलूँगी, तो आपने बोला नहीं धुल दो। मैं मैंने सोचा चलो कोई बात नहीं। कैसी लड़की है ये, झूठ पर झूठ बोले जा रही है। कोई अपनी ननद से बर्तन धुलाता है, काम करवाता है? तेरे मायके में यही सारी चीज़ें होती हैं, यही नसीहत दिया है तेरे माँ बाप ने। मम्मी अब किस बात पे हल्ला कर रही हो? क्या हुआ है अब? क्या हुआ है? पूछ अपनी बीवी से। इसने मीनाक्षी को बर्तन धुलने के लिए क्यों कहा? बाई है क्या वो? खुद नहीं कर सकती? लेकिन मम्मी अगर मीनाक्षी ने बर्तन धुल दिए तो इसमें कौन सी बड़ी बात है? ससुराल में रहती तो बर्तन धुलती कि नहीं धुलती? ये भी तो धुलती है। अच्छा तू यही करेगा, यही। अरे तू धुल लिया करना, तुझे इतना बुरा लगता है तेरी बीबी बर्तन धुलती है तो तू आके धुल लिया कर। लेकिन मेरी बेटी काम नहीं करेगी यहाँ, नौकरानी नहीं है वो। माँ ये तो नौकरानी ही है, मैं वहाँ से बाई ही तो लेके आया हूँ। खाना बनाएगी, बर्तन धोएगी, झाड़ू पोछा करेगी, पढ़ी लिखी है और बाई वाला काम करेगी। मम्मी आप दोनों क्यों हल्ला कर रहे हो? मैं बर्तन धुल लूँगी, आज के बाद मीनाक्षी को बोल देना किचन में नहीं आएगी, मैं सारा काम कर लिया करूँगी, हल्ला करने की कोई ज़रूरत नहीं है। क्या कहा तूने? मीनाक्षी किचन में नहीं आएगी? क्यों नहीं आएगी?
ये घर उसका भी है, तेरा बस नहीं है। तूने कैसे कह दिया कि मीनाक्षी किचन में नहीं आएगी? मम्मी, मेरा मतलब ये नहीं था। मैं कैसे समझाऊं आपको? मैं कहती कुछ हूँ, आप समझती कुछ हो। अरे यार, मैं तो परेशान हो गया हूँ। कुछ ही समय में मुझे ऐसे लग रहा है कि मैं घर छोड़ के चला जाऊँ। सारे दिन चिक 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 होता रहता है। अरे छोड़ो ना, ये सारी चीज़ें होती रहती हैं। जब आप तैयार हो जाओ ऑफ़िस के लिए। हाँ मेरा भी आज इंटरव्यू है, मुझे भी चलना है। मैंने घर का काम निपटा लिया है, मुझे भी साथ में लेते चलना। हाँ ठीक है, तुम तैयार हो जाओ। अरे मीनू, तैयार हो गई क्या तुम? चलो, मुझे लेट हो रहा है। हाँ आ गई मैं, तैयार हो गई, चलो। हे भगवान, मम्मी देखो भाभी को क्या कपड़े पहन के जा रही है। कहाँ जा रही है ये? पूछो इससे। बहू, तू ये ऐसे कपड़े पहन के कहाँ जा रही है? मम्मी, इसका आज इंटरव्यू है, इसे इंटरव्यू देने जाना है। मैं ऑफ़िस जा रहा हूँ, इसको इसके ऑफ़िस में छोड़ दूँगा। ऐसे कपड़े पहन के जाएगी? इसे पता नहीं है, ससुराल में ऐसे कपड़े नहीं पहने जाते। मैंने घर में क्या अलाउ कर दिया, ये तो बाहर भी पैंट शर्ट पहन के जा रही है। हाँ मम्मी, ये यही पहन के जाएगी, वहाँ यही अलाउ है। मम्मी, हमेशा से मैं यही कपड़े पहनती थी। मैंने यहाँ ससुराल आने के बाद ही इन्हें सारी चीज़ें बता दिया था, इसलिए मैं यही पहन के जाऊँगी। तू नौकरी करेगी? हमारे घर की बहू बेटियाँ नौकरी नहीं करती हैं। तू घर में रह के घर संभाल। और ये रवि नौकरी कर तो रहा है। मम्मी, मैंने इतनी पढ़ाई करी है, मेरे माँ बाप ने इतना पैसा लगा के मुझे पढ़ाया लिखाया है, मैं नौकरी तो करूँगी। हाँ मम्मी, नौकरी तो ये करेगी, हम जा रहे हैं। चलो तुम। मम्मी, देखा आपने क्या हो रहा है इस घर में? मैंने कभी जीन्स नहीं पहने और ये भाभी जिस दिन से आई है बस जीन्स ही पहन रही है। तुम्हारी नाक तो कटा के रहेगी ये लड़की। भाई ने भी कैसी लड़की से शादी कर लिया है।